Hi friends, two wheeler all in में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे होंडा जेन्यून के ऑयल के बारे में और कौन सा ऑयल bs6 में डालना चाहिए उसके बारे में भी बात करेंगे। तो ये है दोनों होंडा एक्टिवा के ऑयल, एक आठ सौ एम एल जो कि पुराने में डलता है और दूसरा छः सौ एम एल जो कि bs6 6g में डलता है। तो आज हम बात करेंगे Activa 6g के ऑयल के बारे में। तो जो अभी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाला bs6 Activa आया है उसमें जो ऑयल डलता है वो फाइव डब्ल्यू थर्टी डलता है और छः सौ एम एल ही आता है। तो ये है होंडा जेन्यून का पैकिंग, आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया पैकिंग में दिया हुआ है। और इसकी हम प्राइस की बात करें तो ये तीन सौ बीस रुपये में मिल जाता है कंपनी का जेन्यून। और आप देख सकते हो इसके ऊपर लिखा हुआ रहता है bs6, तो ये bs6 लिखा हुआ है तो ही आप Activa 6g में ये ऑयल डलवा सकते हो या कोई भी bs6 engine जो भी नए बाइक आए हैं उसमें कंपलसरी ये bs6 लिखा हुआ ऑयल ही डालोगे तो ही उसमें परफॉर्मेंस मिलेगा। पुराना ऑयल जो भी जो कंपनी बनाती है वो आप bs6 में नहीं डाल सकते हो। और ये जो है पुराने एक्टिवा का ऑयल है आठ सौ एम एल, उसका ग्रेड आप देख सकते हो टेन डब्ल्यू थर्टी है और इसका जो ग्रेड है वो फाइव डब्ल्यू थर्टी है। तो ये दोनों ऑयल, ये जो आठ सौ एम एल है वो पुराने एक्टिवा में ही डालना है। ये ऑयल आप Activa 6g में नहीं डाल सकते हो। कई लोग डाल देते हैं पर ये नहीं डालना चाहिए क्योंकि उसका जो ग्रेड और एडिटिव होते हैं वो बहुत ही अलग रहते हैं, इसके कारण ये नहीं डालना चाहिए। आप देख सकते हो इसके ऊपर कहीं भी bs6 लिखा हुआ नहीं रहता है क्योंकि ये bs6 के लिए बना ही नहीं है। और इसकी हम प्राइस की बात करें तो ये तीन सौ साठ रुपये में आपको मिल जाएगा होंडा का जेन्यून। जो पुराने एक्टिवा सभी है उसमें आप ये डाल सकते हो और bs6 में ये ऑयल नहीं डाल सकते हो। दोनों ऑयल का डिफरेंट की बात करें तो एक तो ये ग्रेड अलग-अलग रहता है, क्वांटिटी अलग-अलग रहती है और ये जो bs6 है वो bs6 में ही डाल सकते हो, पुराना वाला आप 6 में नहीं डाल सकते हो। ऐसे ही वीडियो के लिए please subscribe my YouTube channel. और आपको कोई मैसेज या कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, उसका मैं ज़रूर से रिप्लाई दूंगा। ऐसे वीडियो के लिए please subscribe my YouTube channel. Thank you.